परिश से 300 किलो मीटर दूर करीब यह एक चोटा सा कजबा है शहर है शैटरू करके यहाँ पर जादा आवाजे और चहल पैल नहीं होती है पर भारतिये शूटर्स ने यहाँ पर धमाखे मचा रिखे हैं और जो कहते हैं लेटेस्ट जॉइन दे बैंड वैगन वह है सरब नाम सुनके अप एफ कैसा लग रहा है किसा लगए है कि मेंन चीज लेके आया था जा है यहाँ पर फो चीज अभी हासिल नहीं होई शयाद मैं नेक्सट टूंटी-टूंटी-एट में करूं बश्स ॉर मलूब काफी चीज्स नहीं कि मैं भी यहां भी शूचिज नहीं हु कि एक तो परसनल बैस्ट की मैं जो डेरी लिखता था हर बार की यहां पर जागे परसनल बैस्ट देना वह चीज अभी अनकंप्लीट रही है वह चीज बस वही था कि मैं अपना परसनल बैस्ट दूं और गॉल्ड जो सबका होता ही है वही चीज अचा मनु के साथ आपका यह कैसा रहा मनु का उसमें कितना रोल था क्योंकि एक टीम इवेंट है तो जाहर सी बात है कि दोनों खिलाडियों का कॉंट्रिबूशन होना ज़रूरी होता है तो मनु के साथ कैसा मनु के साथ मेरी वैसे 2019 मेरी फरस्ट मेक्स टीम बढ़ी तो उसके साथ और काफी अच्छ ग अच्छ पंजाब के हिसाब से ना थोड़ा बोलते कम ऐसा मेरे को लग रहा है या सभी बोलते हैं यह थोड़ा हमें बताइए कि क्या है क्या है क्या आप अपनी गन से बोल रहे हैं आजकल एक मूचों पर ताओ तो बनती है यार इतना मतलब जबर्दस मोमेंट है एक वो क् सरब जोत बहुत बहुत चुक्रिया और बहुत बहुत मुबारकबाद सिर्फ बाइस साल के हैं अभी आपके लिए बहुत कुछ और अचीव करना है तो यह है सरब जोत 10 मीटर एर पिस्टल मिक्स टीम इवेंट में ब्रॉंज मेडलिस मनु भाकर के साथ